हम बात करेंगे Electrician और Wiremen first year में थ्योरी सब्जेक्ट के मोस्ट क्वेश्चंस की, जो आपके विभिन्न प्रकार की प्रतियोगिता परीक्षाओं की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर आप ITI ft year के फाइनल एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या Electrician या वायरमैन बेस की जो कंपटीशन एग्जाम है उनकी तैयारी कर रहे हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है, आप इसे अंत तक ज़रूर देखें। आज का अपना पहला क्वेश्चन है कि नए घरेलू वायरिंग स्थापना का परीक्षण करने के लिए किस प्रकार के उपकरण का प्रयोग किया जाता है। यानी आपने नए घर के अंदर वायरिंग की है और उसकी टेस्टिंग आप किस इंस्ट्रूमेंट के द्वारा करेंगे। A multimeter, B megger, C shunt type ohmmeter, D आपका सीरीज टाइप ओम मीटर। तो यहाँ पे आपका बी ऑप्शन राइट आंसर होगा, मेगर का प्रयोग करके आप घर की वायरिंग की टेस्टिंग कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है, वायरिंग स्थापना में परीक्षण का प्रकार क्या है। यानी वायरिंग स्थापित की गई है और उसके अंदर टेस्टिंग का किट लगाया गया है, तो वो कौन सा है आपका? A polarity test, B open circuit test, C आपका insulation resistance test between conductors और डी आपका insulation resistance test between condenser and earth. तो यहाँ पे आपका डी राइट होगा कि चालक और भूमि के मध्य कुचालक प्रतिरोध की जांच। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिस्टम अर्थिंग कहाँ किया जाता है? ए जनरेटिंग स्टेशन पे, बी इलेक्ट्रोप्लेटिंग इंस्टॉलेशन में, सी स्मॉल इंडस्ट्रियल इंडस्ट्री में, डी डोमेस्टिक वायरिंग इंस्टॉलेशन में। तो यहाँ पे आपका ए ऑप्शन राइट आंसर होगा कि जहाँ पे जनरेशन स्टेशन यानी जहाँ पे विद्युत का उत्पादन किया होता है, जनरेटिंग होती है, वहाँ पे सिस्टम अर्थिंग का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेगर का प्रयोग करके क्या परीक्षण किया जाता है? A polarity test, B insulation resistance test, C earthing electrode resistance test, D earth electrode earth conductor continuity test. तो यहाँ पे आपका बी ऑप्शन राइट आंसर होगा, कुचालक प्रतिरोध परीक्षण या इंसुलेशन रेजिस्टेंस टेस्ट मेगर के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घरेलू वायरिंग सर्किट में लैंप कम व मोटर धीमी गति से चलने का क्या कारण होगा? यानी आपने मोटर की जांच करने के लिए उसको सीरीज में जोड़ा है तो लैंप क्या है, कम चमक रहा है और मोटर धीमी चल रही है, तो उसके अंदर कौन सा फॉल्ट होगा? ए न्यूट्रल लाइन में खुला परिपथ, बी चालकों के बीच शॉर्ट सर्किट, सी उच्च मान श्रेणी परिपथ दोष, डी आपका है भू संपर्कित तार में खुला परिपथ। तो यहाँ पे आपका सी ऑप्शन राइट आंसर होगा, उच्च मान श्रेणी परिपथ दोष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिस्टम अर्थिंग को किस वायरिंग स्थापना के लिए किया जाना चाहिए? ए सब स्टेशन पे, बी गोडाउन वायरिंग में, डी डोमेस्टिक वायरिंग के लिए, डी आपका कॉमर्शियल वायरिंग में। तो यहाँ पे आपका ए ऑप्शन राइट आंसर होगा भी सब स्टेशन पे सिस्टम अर्थिंग का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है, पृथ्वी प्रतिरोध माप की कौन सी विधि सचित्र है? यानी जो पृथ्वी का प्रतिरोध मापने के लिए अपन जो सिस्टम का प्रयोग कर रहे हैं उस डायग्राम को देखने से आपको क्या पता चल रहा है, ये कौन सा सिस्टम है? आपका fall in current, fall in potential, current dividing, potential dividing. तो यहाँ पे आपका बी ऑप्शन राइट आंसर होगा, विभव का पतन या fall in potential. Next question है, आई ई नियम अनुसार उदासीन संयोजन में हार्मोन विकृति को कैसे नियंत्रित किया जाता है? प्रतिबाधा के मध्य किसे कम करके अपन, बी आपका प्लेट द्वारा अर्थिंग के द्वारा, सी आपका चालकों का आकार बढ़ाकर, डी आपका समान अर्थिंग देने से। तो यहाँ पे आपका ए ऑप्शन राइट आंसर होगा, प्रतिबाधा मध्य की कमाई करके, यानी earthing through impedance. Next question है, अर्थ प्रतिरोध परीक्षक में धारा उत्क्रमक का क्या कार्य होता है? ए एसी को डीसी में परिवर्तित करना, बी डीसी की ध्रुवता को उलट देना, सी डीसी आपूर्ति को एसी आपूर्ति में बदलना, सी आपका जनित्र की घूमने की दिशा को बदलना। तो यानी अर्थ प्रतिरोध परीक्षण में जो धारा उत्मरक होता है वो क्या करेगा, उत्प्रेरक आपका। तो इसमें सी ऑप्शन राइट आंसर होगा, डीसी आपूर्ति को एसी आपूर्ति में बदलने का कार्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, गूंथे हुए कंडक्टर को ठोस कंडक्टर की तुलना में क्या फ़ायदा होगा? ए लागत कम, बी अधिक लचीला, सी कम वोल्टेज पाथ, डी अधिक कुचालक प्रतिरोध। तो यहाँ पे आपका बी ऑप्शन राइट आंसर होगा, अधिक लचीला यानी मोर फ्लेक्सिबिलिटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पृथ्वी के प्रतिरोध को कैसे कम किया जा सकता है? ए दोहरी अर्थिंग प्रदान करके, बी अर्थिंग के लिए गड्ढे की गहराई कम करके, सी इलेक्ट्रोड की लंबाई बढ़ाना, डी इलेक्ट्रोड की लंबाई घटाना। तो यहाँ पे आपका ए ऑप्शन राइट आंसर होगा, दोहरी अर्थिंग प्रदान करके पृथ्वी का प्रतिरोध को अपन कम कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी प्रतिरोध को मापने के लिए इलेक्ट्रोड को एसी की आपूर्ति करने का क्या कारण है? ए स्थिर विद्युत शील्ड प्रदान करने के लिए, बी मीटर में कुंडली को सुरक्षित रखने के लिए, सी मीटर में धारा का मान घटाने के लिए, डी विद्युत अपघट्य विद्युत वाहक बल को हटाने के लिए। तो यहाँ पे आपका डी ऑप्शन राइट आंसर होगा, avoid the effect of electrolytic EMF interference, यानी विद्युत अपघट्य में विद्युत वाहक बल को हटाने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है, मेगर प्रयोग में नहीं है फिर भी क्यों सूचक पैमाना शून्य पर स्थिर नहीं है? तो यानी अगर आप क्या कर रहे हो, किसी टेस्टिंग में मेगर का प्रयोग नहीं कर गए फिर भी उसमें क्या है कि सूचक में पैमाना शून्य पर स्थिर नहीं है, तो उसका रीज़न क्या होगा? ए ऑप्शन है यह बल आघूर्ण को नियंत्रण नहीं कर रहा, बी है हवा घर्षण डोपिंग प्रदान कर रहा है, सी है विचलन बल आघूर्ण धारा के समानुपाती है, डी है आपका विचलन बल आघूर्ण धारा के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती है। तो यहाँ पे आपका ए ऑप्शन राइट आंसर होगा, यह बल आघूर्ण को नियंत्रण नहीं कर रहा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी प्रतिरोध प्रेरक परीक्षण में ओम मीटर सुई के विक्षेप किसके अनुपाती होगा? ए धारा कुंडली में धारा के, बी धारा कुंड विभव कुंडली में धारा के, सी हैंडल घूर्णन की गति में, डी दोनों कुंडलियों में धारा के अनुपात में। तो यहाँ पे आपका क्वेश्चन से डी ऑप्शन राइट आंसर होगा, दोनों कुंडलियों में धारा के अनुपात के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी प्रतिरोध परीक्षण किस सिद्धांत पर कार्य करता है? ए स्वप्रेरण, बी अन्योन्य प्रेरण, सी विभवपात विधि, डी फ्लेमिंग का बाएं हाथ का नियम। तो यहाँ पे आपका सी ऑप्शन राइट आंसर होगा, विभवपात की विधि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उपकरण अर्थिंग की तुलना में सिस्टम अर्थिंग अलग क्यों है? ए ऑप्शन है, यह केवल मनुष्य को रक्षा करती है। बी ऑप्शन है, यह सभी परिपथों को दोष से बचाती है। सी ऑप्शन है, यह धारावाहक चालकों से संबंधित है। डी ऑप्शन है, यह गैर धारावाहक धातुओं से संबंधित है। तो यहाँ पे आपका सी ऑप्शन इसके अंदर राइट आंसर होगा, जो आपका उपकरण अर्थिंग है ये धारावाहक चालकों से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि किसी व्यक्ति को 20 मिली एम्पियर का झटका प्राप्त होता है तो उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा? ए कोई प्रभाव नहीं पड़ता है या कोई संवेदना नहीं होगी, बी दर्दनाक झटका, सी हृदयघात, डी बेहोशी। तो यहाँ पे आपका बी ऑप्शन राइट आंसर होगा कि उसके दर्दनाक झटके को महसूस करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एमसीबी के किस विद्युत उपकरण में एल श्रेणी का प्रयोग किया जाता है? ए गीजर में, B locomotive, C halogen lamp, D आपका एयर कंडीशनर। तो यहाँ पे आपका ए ऑप्शन राइट आंसर होगा गीजर। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है, डेड लघु वायरिंग इंस्टॉलेशन में मेगर क्या पड़ रहा है? यानी क्या होगा डेड वायरिंग, यानी जो वायरिंग पूर्ण रूप से शॉर्ट हो चुकी है, जैसे डेड का मतलब होगा मृत है, यानी उसमें विभिन्न प्रकार के फॉल्ट है, उसमें इंस्टॉलेशन में आकर मेगर क्या पड़ेगा तो उसका आपको पता है प्रतिरोध। ए ऑप्शन राइट आंसर होगा जीरो मेगा ओम प्रतिरोध। ए ऑप्शन आपका इसके अंदर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रिम्पिंग के क्या फ़ायदे हैं? यानी आपने देखा होगा बड़े-बड़े जो वायर होते हैं उनको अपन जॉइंट नहीं कर सकते, तो वहाँ पे क्रिम्पिंग का प्रयोग किया जाता है लग्स लगा के उसको। तो यहाँ पे आपका ए ऑप्शन है साफ सुथरा रूप देना, बी है भंवर धारा हानि को कम करना, सी है ढीले संयोजनों को टालना और डी है आपका आसानी से बदलना। तो यहाँ पे आपका सी ऑप्शन राइट आंसर होगा ढीले संयोजनों को टालना। ये थे आज के अपने कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस जो आपके एनसीवीटी एग्जाम और विभिन्न प्रकार की प्रतियोगिता परीक्षाओं की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर ज़रूर करें। आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।